आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोला है कि Maximise z equal to three x plus two y, तो हमें इसको Maximise करना है, जबकि सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट हमारा क्या है, x plus two y is less than equal to ten और three x plus y is less than equal to fifteen और x और y की वैल्यू क्या है, greater than equal to zero. ठीक है, तो हमें Maximise किसको करना है, z को, जो कि है three x plus two y. ठीक है, और सब्जेक्ट टू जो हमारा कंस्ट्रेंट है वो क्या है, x plus two y is less than equal to ten और क्या है, three x plus y is less than equal to fifteen और x is greater than equal to zero और y is greater than equal to zero. ठीक है, इसके लिए सबसे पहले अपन कोऑर्डिनेट यहाँ पे बना लेते हैं। कोऑर्डिनेट पॉइंट फाइंड आउट करने के लिए एक बॉक्स मैं बनाता हूँ। ठीक है, और सेकेंड के लिए भी अपन एक बॉक्स बना लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये x और y का वैल्यू फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो ये हमारा रहा कोऑर्डिनेट एक्सिस, सॉरी ये हमारा रहा बॉक्स जिसमें अपन फाइंड आउट करने वाले हैं x और y का वैल्यू। ओके, तो देखो ये रहा मेरा x और ये y, ये फर्स्ट वाले के लिए, ये सेकंड वाले के लिए। ठीक है, इसको मैं इक्वेशन वन मानता हूँ, इसको इक्वेशन टू मानता हूँ। देखो जब x का वैल्यू जीरो होगा इसमें वन में, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव, और जब y हमारा जीरो पुट करेंगे तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा, टेन। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे x का वैल्यू जीरो पुट करता हूँ तो y मेरा फिफ्टीन, और जब y जीरो पुट करता हूँ तो x मेरा क्या आ जाएगा, देखो फाइव, क्योंकि three x equal to fifteen तो x इक्वल टू फाइव। ठीक है, तो इन दोनों पॉइंट्स को मिला के, इन दोनों पॉइंट्स को मिला के मैं फर्स्ट लाइन यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ कोऑर्डिनेट में, और सिमिलरली सेकंड लाइन को ड्रॉ करता हूँ। ठीक है, अब देखो मैंने x और y एक्सिस को फाइव फाइव यूनिट में डिवाइड कर दिया है। देखो फर्स्ट पॉइंट है मेरा जीरो कॉमा फाइव, तो जीरो कॉमा फाइव मेरा ये पॉइंट हो जाएगा। ठीक है, जीरो कॉमा फाइव, इसको मैं पॉइंट ए बोल देता हूँ। ठीक है, और क्या है मेरा टेन कॉमा जीरो, तो टेन कॉमा जीरो देखो मेरा ये पॉइंट हो जाएगा टेन कॉमा जीरो, इसको मैं पॉइंट बी बोल देता हूँ। ठीक है, अब इन दोनों को मिला के एक लाइन खींच, तो देखो ये लाइन हो गया ए बी को मिलाने वाला। ठीक है, अब देखो सेकंड लाइन के लिए अपन क्या करेंगे, जीरो कॉमा फिफ्टीन है, तो जीरो कॉमा फिफ्टीन देखो ये मेरा पॉइंट हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो कॉमा फिफ्टीन, इसको मैं पॉइंट सी बोल देता हूँ। ये फाइव कॉमा जीरो, तो ये पॉइंट हो जाएगा, इसको मैं पॉइंट डी बोल देता हूँ जो कि फाइव कॉमा जीरो है। ठीक है, अब इन दोनों को मिला के एक लाइन बनाते हैं, तो ये मेरा है एक फर्स्ट लाइन और ये हमारा है सेकेंड लाइन। ठीक है, अब देखो फिजिबल रीजन के लिए अपन क्या करते हैं, सबसे पहले ओरिजिन को सेटिस्फाई करवाते हैं। ठीक है, तो ओरिजिन को सेटिस्फाई करवाता हूं मैं यहाँ पे ओ जो कि जीरो कॉमा जीरो है, तो ओरिजिन को फर्स्ट में सेटिस्फाई करवाएंगे, मतलब x और y का वैल्यू जीरो पुट करो, तो ये zero is great less than equal to ten लिखा हुआ है, तो देखो ये सही लिखा हुआ है। ठीक है, वेरीफाई हो गया, तो इसका मतलब ये हमारा जो फर्स्ट लाइन है हमारा वो ओरिजिन की ओर फिजिबल रीजन देने वाला है, मतलब इधर ओरिजिन की ओर इधर मतलब। ठीक है, अब देखो सेकेंड लाइन के लिए अपन ओरिजिन को सेटिस्फाई करवाएंगे तो ये क्या लिखा हुआ है, जीरो से बड़ा है फिफ्टीन। ठीक है, तो ये देखो जीरो से बड़ा फिफ्टीन वेरीफाई कर रहा है, इसका मतलब ये भी ओरिजिन की और ही फिजिबल रीजन देने वाला है, ऐसा कुछ। ठीक है, अब देखो और हमारा क्या है कि x is greater than zero यानी कि ये रीजन, और y is greater than zero मतलब ये रीजन। ठीक है, तो हमारा जो कॉमन रीजन आएगा वो चारों को मिला के ये वाला आएगा, ओके, ये वाला हमारा कॉमन रीजन आ रहा। अब इसी का हमें मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। हमें Maximise बोला था जेड, तो यहाँ पे Maximise जेड फाइंड आउट करने के लिए हमें कॉर्नर पॉइंट चाहिए होगा। तो देखो ए पॉइंट हमारे कॉर्नर है, एक ओरिजिन है, एक डी पॉइंट है और एक ये कटिंग पॉइंट पी है। इसको अपन निकाल लेते हैं कटिंग पॉइंट पी को। तो मैं क्या करता हूँ, इक्वेशन वन को, इक्वेशन वन में टू को माइनस करता हूँ और टू को टू से पहले मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। तो इक्वेशन वन मेरा एक्स प्लस टू वाई था इज इक्वल टू टेन मान लो, और इक्वेशन टू को मैं टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो क्या हो जाएगा six x plus two y is equal to thirty, और दोनों को माइनस कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से एक्स और वाई का वैल्यू देखो मिल जाएगा, ये टू वाई से टू वाई कैंसिल, ये है मेरा माइनस फाइव एक्स और यहाँ पे माइनस है तो ये माइनस ट्वेंटी, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया फोर। जब एक्स का वैल्यू फोर आया तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू फोर रखो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा two y equal to six, two y equal to six, तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री, ठीक है। तो यहाँ से फोर कॉमा थ्री ये कोऑर्डिनेट हमारा हो गया पॉइंट का, ठीक है। तो ये फोर कॉमा थ्री। अब देखो हमें कॉर्नर पॉइंट पे ही चेक करना होगा, जबकि जेड हमें दिया हुआ है वो क्या है, देखो जेड का वैल्यू हमें दे रखा है वो है three x plus two y, इसको Maximise करना है, three x plus two y को हमें Maximise करना है। तो हमें कौन कौन से पॉइंट पे चेक करना होगा, एक ओरिजिन जो कि जीरो कॉमा जीरो, ठीक है, और एक पॉइंट ए जो कि जीरो कॉमा फाइव, ठीक है, zero comma five point A, okay, और एक पॉइंट बी जो कि हमारा क्या है फाइव कॉमा जीरो है, ठीक है, सॉरी पॉइंट डी जो कि फाइव कॉमा जीरो है, पॉइंट डी, पॉइंट डी जो कि हमारा फाइव कॉमा जीरो है, ठीक है, और एक पॉइंट पी जो कि फोर कॉमा थ्री है, पॉइंट पी जो कि फोर कॉमा थ्री है, इन पे हमें चेक करना होगा। तो देखो सबसे पहले अपन जीरो कॉमा जीरो पे चेक करें तो हमारा वैल्यू क्या आ रहा है, एक्स का वैल्यू जीरो, वाई का वैल्यू जीरो, तो ये देखो जीरो कॉमा फाइव पे तो एक्स का वैल्यू जीरो, वाई का value five, that is ten हो जाएगा। और ये एक्स का वैल्यू फाइव पुट करो तो ये फिफ्टीन लिखा हुआ है, और फोर कॉमा थ्री पुट करो तो एक्स का वैल्यू फोर यानी कि three into four plus two into three, तो ये देखो ट्वेल्व प्लस सिक्स लिखा हुआ है दैट इज एटीन। तो देखो हमें Maximise करना था तो मैक्सिमम वैल्यू क्या आ रहा है, देखो एटीन आ रहा, और वो किस पॉइंट पे फोर कॉमा थ्री पे, ठीक है। तो हमारा जेड मैक्सिमम हो जाएगा एटीन जो कि फोर कॉमा थ्री पे है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।